राजद से कुढ़नी के पूर्व विधायक डॉक्टर अनिल सहनी ने CBI को खुला चैलेंज कर दिया है। उन्होंने शुक्रवार को कहा कि CBI बताए कि 24 लाख घोटाले का आरोप लगाया गया है, वह पैसा कहां गया। उन्होंने कहा कि इस भ्रष्टाचार का मैंने पर्दाफाश किया था, लेकिन CBI ने मुझे ही आरोपी बना दिया और जो इस पूरे रैकेट को चलाते थे उन्हें गवाह बना दिया। उन्होंने शुक्रवार को कहा कि CBI की विशेष अदालत ने मुझे सजा सुनाई थी, इसके बाद मेरी सदस्यता रद्द कर दी गई, लेकिन मैंने हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। उच्च न्यायालय ने निचली अदालत के फैसले को सस्पेंड कर दिया। CBI से जवाब मांगा गया है। शीघ्र ही हाई कोर्ट में अगली सुनवाई होगी। इस आदेश के आने के बाद विधानसभा अध्यक्ष से भी उन्होंने मुलाकात की, उन्हें पूरी बातों से अवगत कराया है। पूर्व विधायक ने मुजफ्फरपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि अगर मेरे खाते में एक रुपए का भी हिसाब मिलेगा तो मैं राजनीति से संन्यास ले लूंगा।
दिल्ली उच्च न्यायालय में किया, जिसके आलोक में दिनांक 9 सितंबर और दिनांक 10 अक्टूबर को दिल्ली उच्च न्यायालय द्वारा यह स्पष्ट रूप से अपने आदेश में माननीय उच्च न्यायालय ने आदेश दिए कि निचली अदालत के फैसला को अगले सुनवाई तक निलंबित किया जाता है और उसी के आलोक में मैंने विधानसभा के माननीय अध्यक्ष आदरणीय अवध बिहारी चौधरी जी को कल पटना में विधानसभा के उनके कार्यालय में जाकर और उन्हें माननीय उच्च न्यायालय के जो फैसला आया है उससे अवगत कराएं। अब सवाल उठता है कि देश के न्यायपालिका जो काम हर क्षेत्र में, जो काम विधानसभा और लोकसभा द्वारा नहीं किया जाता है, जनहित में उस काम को उच्च न्यायालय और सुप्रीम कोर्ट द्वारा किया जा रहा है। मैं मैं इस काम के लिए और जो जनहित के काम जो किया जाता है, उसके लिए उच्च न्यायालय और सुप्रीम कोर्ट के प्रति आभार व्यक्त करता हूँ। साथ ही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस प्रकार से सत्य बोलने वाले को परेशान किया जाता है, किस प्रकार से जो संसद में एलटीसी घोटाला होता है, जिसका मैंने पर्दाफाश किया था, जिसका मैंने खुलासा किया था 2012 में, और संसद को बताने का काम किया था कि जो जनप्रतिनिधि जनता के द्वारा चुन के आते हैं लोकसभा और राज्यसभा में, जनता के प्रतिनिधि बन के आते हैं लोकसभा और राज्यसभा में, वो जो है सो बिना ट्रेवलिंग किए हुए वो जो है सो पैसा को निकालने के काम किया जाता है। मैंने जो शपथ खाया था, मैंने शपथ खाया था कि सत्य का उजागर करूंगा, उसी शपथ के अंतर्गत जो गलत सिस्टम चल रहे थे संसद में, उसका मैंने उजागर किया। और इसका कारण क्या हुआ कि जितने भी एयर रैकेट से लेकर और संसद में जो मिली भगत कर कर जो ये काम करते थे, मेरा जाली दस्तखत, जाली फॉर्म पर न मेरा पीए ने जमा किया, न मेरा किसी ने जमा किया, इसका मैंने अवगत कराया। उसको लेकर जो, जो है सो आपको ये CBI द्वारा जांच कराया गया। आपको मालूम है कि 2012-13 में हमारे घर पर और दिल्ली में भी CBI द्वारा छापामारी किया गया था। उस समय हमें क्लीन चिट दिया गया। सभी लोग हैं, लाल बाबू गोप है और सभी लोग उस समय उस समय उपस्थित थे। और आपको बता देना चाहते हैं कि अब आप देखिए, CBI मेरे खुलासा के बाद CBI ने ये पाँच सात लोगों पर जो केस किया संसद पर और लोकसभा और राज्यसभा में, तो उसमें सबसे एक नंबर में मेरा नाम हुआ आया। सबसे पहले एफआईआर में मुझ पर हुआ, फिर उसके बाद हुआ जो अभी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हुए ब्रजेश पाठक जी, फिर हुआ रेणु बाला प्रधान, फिर हुआ ए, हम रेणु बाला प्रधान मोहम्मद मदनानी और रेणु बाला प्रधान आरसी और मोहम्मद मदनानी और अदर जो है सो ये सब मिलाकर राज्यसभा के सदस्य पर हुआ केस। मगर उस समय लोकसभा में और लोकसभा के स्पीकर ने CBI को घुसने नहीं दिया, लोकसभा में घुसने नहीं दिया, जांच नहीं करने दिया। फिर उसके बाद विनोद कुमार मिश्रा, विनोद कुमार पांडे जो उत्तर प्रदेश से एमपी थे, उस पर बिना घुसे हुए और जो है सो जो करने वाला जो लोग था उसको मिलाकर CBI उस पर एक एफआईआर दर्ज किया। तो मैं कहना चाहता हूं कि मैं शोषित उपेक्षित गरीब गुरबा के जो गहरी कमाई जो संसद द्वारा और संसद में और संसद के मिली भगत से जो पैसा उड़ाया जाता था उसका मैंने भंडाफोड़ किया था, तो मुझ पर केस चला और जिसके जिसके मेरे खाता में एक पैसा भी नहीं गया। मैं चैलेंज करता हूं, CBI बता दे कि मेरे खाता में एक पैसा भी अगर गया हो तो मैं राजनीति से संन्यास ले लूंगा। मैं अमर शहीद जुब्बा सहनी का वंशज आज, आज चैलेंज करते हैं जो देश के आज़ादी के लिए उन्होंने इसलिए नहीं फांसी पर चढ़ गए थे और 112 लोगों को जो शहीद कराए थे कि आने वाले दिनों में जो है सो भ्रष्टाचारियों का और भ्रष्टाचार का जमाना आ जाएगा और जो भ्रष्टाचार करेगा, जो भ्रष्टाचारी का साथ देगा वो जो है सो ठीक रहेगा और जो भ्रष्टाचारी को उजागर करेगा उस पर केस जाएगा, उस पर जेल जाने का साजिश रचा जाएगा। इसका जो है सो मैं बराबर जब तक मैं जिंदा हूं इसका लड़ाई लड़ता रहूंगा। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर बहुत सारे चैनल में, बहुत सारे अखबार में ये छपा कि 23 और 24 लाख रुपया अनिल सहनी ने गबन कर दिया और गायब कर दिया, तो मैं पूछना चाहता हूं जो निचली अदालत का ही फैसला पढ़ लीजिए, खुद निचली अदालत के फैसला में उन्होंने लिखा कि इनके खाता में एक पैसा भी नहीं गया। मगर ऐसा CBI ने जो परोस कर रख दिया था सामने में, जो एयर, एयर ट्रेवल्स जो इसका रैकेट चलाते थे, उन लोगों को इसमें जो है सो CBI ने गवाह बना दिया। जो संसद में, संसद में जो कर्मचारी था, जो लोग ये काम कर कर करोड़ों रुपया बनाया है, उन लोगों को गवाही बना दिया। और मुझ पर केस उस समय किया गया दो हज़ार, 2015 में, जब मैं स्टार प्रचारक के रूप में महुआ महुआ विधानसभा चुनाव में और राघोपुर विधानसभा चुनाव में तेज प्रताप जी के और तेजस्वी जी के क्षेत्र में मैं चुनाव प्रचार कर रहा था। साथ में संजोग से उस समय लाल बाबू गोप भी मेरे साथ थे। उसी शाम को टीवी और रेडियो पर चलने लगा कि अनिल सहनी पर चार, चार सीट CBI ने दायर कर दिया और जो है सो 24 लाख रुपया जो है सो अनिल सहनी के गबन के कारण इनको जो है सो दायर किया गया। महज ये जो है सो मुझे बदनाम करने के कोशिश किया गया, मुझे बदनाम करने के लिए चुनाव में, चूंकि हम महागठबंधन के उस समय हमसे जो है सो हम स्टार प्रचारक के रूप में पूरे बिहार में हेलीकॉप्टर।